नमस्कार, रागवी किचिन में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे चत्रिस गर का प्रसिद नाच्ता फरा, जिसे प्राया हर घर में बनाया जाता है, जब भी रात को चामल बच जाए, तो आप इस नाच्ते को बना सकते हैं, और इसका आनन उठा सकते हैं, आईए देखत तेल ले लिए है, आपको सबसे पहले लेना है एक परात, आप परात ले लिए, अब आप इसमें रात का बचा हुआ चामल इसमें डाल दीजे, रात का बचा हुआ चामल आटा और इसको अच्छे से मिक्स कर लिजे, आप इसको अच्छे से मिक्स कर लिजे, अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक यह हम नमक डाल दिये इसे अच्छे से मिक्स कर दिजे फिर हम इस पे पानी डालेंगे आटा गुन्ने के लिए हम लेंगे हलका सा पानी आपको पानी कम ही ड़िना है जब आपको लगे कि आटा अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है जब आपको लगे कि पानी कम है तब आप इसमें हलक असा पानी डालके इसे सांते रहें देखिए हमने आटा लगा लिया है आटा आपको इस तरह कड़ा कड़ा लगाना है अब फरा बनाने के लिए आपको अपने दोनों हाथों में ऐसे तेल लगा लिजे अब क्या करिए छोटी सी ऐसी लोई लीजिये और इसे ऐसे बर लीजिये आपको ऐसे पतला पतला फरा बरना है देखिए ऐसे आप बढ़ते जाए और पूरे आटे का आपको ऐसे फरा बर देना है अब हम इसे बगाः लगाते हैं, आइए बताते हैं आपको इसे कैसे बगाः लगाते हैं. देखे हैां अब रबाद है और इसे हमने वीचिन तहुंदने बगायों हैं तेल फ़ स्कूतर पर कोब से करो हो आप Sesecondर चले, Tú Aura. मिर्ची जब ऐसा फूली जाए तो हम इसमें तिल डालेंगे अब हलका सा इसमें हम पाएं डालेंगे पानी अमे इसमें जादा नहीं डालना एं अब इसका फ्लें हाइỉ कर दीजिए और इसे एक बार खीडनने डीजिए देखिये एक बार यह खॉल गया है अब ये खॉल गया है तब हम इसे अपने फरा डालेंगे ये जो फरा है इसे हम ऐसे करके इसमें छोड़ते जाएंगे आपको इसे छोड़ते जाना है अब हमेशा याद रखे फरा बनाए तो इसमें जादा पानी ना डालें हमने फरा डाल दिया है अब हम इसे डख के रख देंगे 15 से 12 मिनिट तक इसको ऐसी रखता है हमें जब तक पानी सूख ना जाए देखिए हमारा फरा आल्मोस्ट रेडी हो चुका है अब हम इसे 5 से 10 मिनिट ऐसी कुला रख देंगे उसके बाद हम इसे पलट देंगे देखिए हम इसे फरा को ऐसे पलट लेंगे इसका कलर देखिए पीछे से कितना सुन्दर दिख रहा है का खाने में भी बहुत ही स्वादिश्ट होता है इसे पलटने के बाद इसे आप 5 से 10 मिनिट ऐसी रहने दीजिए कम फ्लेम में फ्लेम आपको कम रखना है ताकि ये दोने साइट से अच्छे से सिख जाए देखिए हमारा फरा बनके रेडी हो गया है अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगे तो प्रीज लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबाए ताकि मेरी कोई भी नही रिशा है तो आपको नोटिफिकेशन मि जितने